Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे बात करूंगा किस तरीके से आप प्लान कर सकते हैं कल का दिन। आज का मार्केट काफी वोलेटाइल था, पहले ऊपर गया बैंक निफ्टी, फिर वहां से पलटी मारा। nifty फ्लैट था, लेकिन उसके बाद एक रेड शुरू में मॉर्निंग में एक इसने बेयरिश कैंडल बनाया, उसके बाद पूरी रिकवरी हुई और फिर एक सेकंड कैंडल बनाया। तो ओवरऑल मार्केट वोलेटाइल था। लास्ट में बहुत ही बड़ा रेड कैंडल बना। काफी सारे सेक्टर, काफी सारे स्टॉक्स में डेली टाइम फ्रेम में इंगल्फ कर लिया इसने पिछले चार से पांच दिन के कैंडल, और ये दिखाता है कि अब बहुत सारे लॉन्ग्स फंस चुके हैं, ट्रैप हो चुके हैं। आज एफआईआई का डेटा आया, वो भी यही दिखा रहा है कि एफआईआई डीआईआई दोनों बेच रहे हैं। खरीद कौन रहा है? रिटेलर। रिटेलर को लग रहा है बजट में कुछ तूफान आने वाला है। आज मैंने अपने ट्विटर पे एक स्पेसेस भी किया था, अगर आपने मुझे फॉलो नहीं किया है तो Super Trader Lakshya करके सर्च कर सकते हैं, उसको फॉलो कर सकते हैं। तो वहां पे मैंने यही बात कही थी, हमने जब बात की तब मार्केट हाई पे था, उसके बाद ऐसी पलटी मारा लगा कि जैसे मतलब जो चीजें हम सोच रहे थे कि आज होगी, कल होगी, कुछ दिनों में होगी, वो तुरंत हो गई। और काफी सारे लोग ट्रैप्ड हैं। फ्यूचर ऑप्शन में भी डेफिनेटली लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई होगी, शॉर्ट भी क्रिएट किए होंगे, गए होंगे, कल भी क्रिएट किए थे, परसों भी किए थे। लेकिन अब मोस्ट प्रोबेबली एफआईआई एग्रेसिवली आज सेलिंग डेटा, मतलब सेल की तरफ डेटा आना चाहिए फ्यूचर एंड ऑप्शन का, एफआईआई का जो डेटा आएगा। ऑलरेडी कैश में तीन दिन से सेलिंग कर ही रहे हैं एफआई चार दिन से करीब, और एफआईआई डीआईआई दोनों कैश में बेच रहे हैं। तो ये एक और चीज चिंता का विषय है, क्योंकि सिर्फ रिटेलर खरीद रहा है और ये लोग अपनी पोजीशन डंप कर रहे हैं जो बड़े लोग हैं। अब बैंकिंग में थोड़ी सी पॉजिटिविटी है, बाकी सारे सेक्टर गिर रहे हैं, तो इसका हम क्या निकाल सकते हैं, मतलब थोड़ी बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर हम देखते हैं कि सेक्टर में क्या हुआ, बैंकिंग को छोड़ के सारे सेक्टर रेड में थे और अच्छे खासे रेड में थे। अगर आप देखेंगे यहाँ पे पहले फॉल आया मॉर्निंग में, फिर एक बाउंस आया, फिर सेकंड जो फॉल आया वो बहुत ही ब्रूटल था। और इस फॉल में अगर आप देखेंगे ज्यादातर जो लूजर्स हैं, आप देखेंगे सात परसेंट अच्छे अच्छे स्टॉक्स, अंबुजा सीमेंट जैसे अच्छे अच्छे स्टॉक पांच परसेंट सात परसेंट इतने गिरे हैं। तो पोर्टफोलियो सारों के लाल हो गए हैं, पांच पांच परसेंट आज के आज डिप हुए हैं। तो ये दिखाता है कि मार्केट में पेन काफी है। और बजट के पहले ये जो रैली आई थी, ये मोस्ट प्रोबेबली इसके पहले एक जो करेक्शन मैं उम्मीद कर रहा था, दो तीन दिन से मैंने आपसे बात भी कही थी कि एक करेक्शन आना चाहिए, फिर उसके बाद लास्ट वीक ऑफ बजट थोड़ी सी स्टेबल होके एक रैली स्टार्ट होनी चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगले कुछ दिनों के लिए हम एक फिर से करेक्शन स्टार्ट कर रहे हैं। nifty में चार सौ, पाँच सौ, छह सौ पॉइंट तक का आ सकता है, टेक्निकली भी पॉसिबल है। और उसके बाद हम लास्ट वीक पच्चीस तारीख के बाद हम एक रैली स्टार्ट करें, ये पॉसिबिलिटी मुझे लग रही है। तो ये चीज आज के लिए थी। अब हम बात कर लेते हैं यूएस में क्या हो रहा है। तो अगर हम यूएस में बात करें तो बड़ा बुरा हाल है यहाँ भी, आप देख सकते हैं।
डाउ जोन्स 600 पॉइंट करीब करीब डाउन है, यूएस 500 S and P 61 point और टेक जो है 198 पॉइंट। तो काफी बड़ा फॉल आया है यूएस में भी। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो डॉलर इंडेक्स 95.5 है, ये ऑलमोस्ट 94.5 के आसपास आ गया था, बहुत शार्प वहाँ से बाउंस आया है। तो डॉलर स्ट्रांग हो रहा है, जिसके कारण आप देखेंगे कि हमारी जो करेंसी है उस पर प्रेशर आएगा। दूसरी चीज है, डॉलर तो स्ट्रांग हो रहा है, उसके बाद भी ऑयल गिव अप नहीं कर रहा है, जो कि अगेन हमारे लिए प्रॉब्लम है। तो हमारे लिए हर तरफ से प्रॉब्लम बनती जा रही है। और अगर आप यूएस की टेन ईयर यील्ड देखेंगे वो 1.85 पे चल रही है, आप देख सकते हैं साढ़े चार परसेंट अप। ये दिखाता है कि रेट हाइक और बहुत ही एग्रेसिव रेट हाइक की एक्सपेक्टेशन है। कब कहां किसी दिन फेड आके बोल दे कि भैया रेट हाइक भी हो रहा है, टेपरिंग तो ऑलरेडी चल रही है मार्च की मीटिंग के पहले, क्योंकि जब रेट कट हुए थे तो ऐसे ही हुए थे, अनशेड्यूल्ड हुए थे। तो ये सब चीजें चल रही हैं, इसलिए मार्केट में थोड़ा सा यहाँ पे पैनिक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे चार्ट की, लेकिन उससे पहले एक वॉलेटिलिटी का हाल देख लें। 15-16 वॉलेटिलिटी चल रही है यूएस की 22 के आसपास, तो ये भी एक प्रॉब्लम क्रिएटिंग एलिमेंट है। अब अगर आप चैनल पे नहीं है, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, अच्छा लगेगा, वीडियो को ज्यादा रीच होने में मदद मिलेगी। तो लाइक हमेशा बटन दबा दिया करिए, ज्यादा टाइम नहीं लगता। मुझे भी इस वीडियो को बनाने में कम से कम डेढ़ से दो घंटे लगते हैं। मैं उस दो घंटे में लोगों को लाइव ट्रेनिंग दे सकता हूँ, पैसे कमा सकता हूँ, लेकिन आपके लिए ताकि आपको थोड़ी सी हेल्प मिले इसलिए मैं करता हूँ। तो प्लीज लाइक शेयर करके अप्रिशिएट किया करिए, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा के रखिए। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इंडियन मार्केट में क्या चल रहा है। तो सबसे पहले सबसे पहले आपका जो कैंडल हम बात कर रहे थे, आरएसआई की मैंने बात की थी, डाइवर्जेंस है। nifty 50 में आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना बड़ा खतरनाक कैंडल बना है, और इसने जो इंपॉर्टेंट लेवल थे 18,150 उसको भी बेरहमी से तोड़ दिया है, गैप भी फिल कर लिया है। लेकिन गैप फिलिंग जरूरी नहीं है, लेकिन मोमेंटम जितना कमजोर है उसको अगर हम देखें तो मुझे लगता है जो पहला सपोर्ट आना चाहिए वो आना चाहिए 17,940। तो यहाँ से 200 पॉइंट फॉल और आ सकता है nifty में। छोटा मोटा अगर बाउंस मिलता है 50 एमए तक का, 160 तक का, तो वो सेल हो सकता है। तो 18,160 एरिया का बाउंस और फिर उसके बाद एक सेलिंग, ये पॉसिबिलिटी ज्यादा लग रही है। सपोर्ट जो स्ट्रांग मिलेगा वो 17,930 से लेके 17,670। तो ये जो जोन है इसको याद रखिए, ये जोन में कहीं पे सपोर्ट मार्केट लेगा और फिर अगली रैली आएगी। यहाँ पे थोड़ा समय बिता सकता है बजट के पहले। ये बेस्ट केस सिनेरियो है बुल्स के लिए अगर हम नया हाई बनाना चाहते हैं। अगर हम यहाँ पे नहीं रुके तो फिर मोस्ट प्रॉब्ली बजट से कुछ ज्यादा उम्मीद मार्केट को नहीं है। अगर हम बहुत नीचे चले गए तो हो सकता है शॉर्ट कवरिंग आ जाए, सडन रैली आ जाए, लेकिन मार्केट मोस्ट प्रॉब्ली ज्यादा एक्सपेक्टेशन लेके बजट में नहीं जा रहा है, ये आपको सोचना पड़ेगा। तो राइट now मैंने आपको ये सिनेरियो बता दिया। बैंक nifty की हम बात कर लेते हैं। बैंक nifty ने जो कैंडल बनाया वो भी काफी ब्रूट था। यहाँ पे आपने हाई बनाया था, यहाँ पे आपने डबल टॉप बना लिया छोटे टाइम फ्रेम में। अब अगर हम 38,000 अभी भी वही लेवल बना हुआ है। जब तक हम 38,000 के नीचे नहीं जाते हैं बैंक निफ्टी अभी भी शॉर्ट नहीं है। 38,000 अगर टूटा तो फिर आपका 37,500 का लेवल बड़ी तेजी से आएगा। और मुझे लगता है अगर nifty वीक है, सारे स्टॉक्स में भयंकर सेलिंग आ रही है, mid cap small cap bleed कर रहे हैं। आप देखिए मिड कैप का आप कैंडल देखिए, इतना बड़ा कैंडल आपने कब देखा? इसको पूरे उठाने में जितनी मेहनत लगी एक दिन में टपका दिया। ये दिखाता है कितनी इंटेंसिटी थी और ये हाई पे खुला था, हाई पे खोल के इसे इतना बड़ा रेड कैंडल बनाया। तो ये दिखाता है कि कितने सारे लोगों को इसने फंसाया, एक दिन में फंसाया। और अगर आप बड़े टाइम फ्रेम में जाना चाहते हैं तो आप वहां पे भी यही पाएंगे। देखिए बड़े टाइम फ्रेम में इतना बड़ा कैंडल आपने लास्ट टाइम जब बड़ा फॉल हुआ था तब देखा था। तो मुझे ऐसा लगता है कि मिड कैप इंडेक्स यहां तक और फिर एक रैली अगर आनी है तो आनी है, लेकिन एक correction till thirty thousand mid cap hundred का आ सकता है। तो ये चीज आपको मिड कैप में ध्यान देनी है। तो बैंक निफ्टी के लिए मैंने आपको बता दिया, लेवल टूटने के बाद ब्रेकडाउन, अगर आपका जब तक आप थर्टी नाइन थाउजेंड नहीं टूटेगा तब तक हम लॉन्ग नहीं करेंगे, और थर्टी थर्टी एट थाउजेंड टूटने पे हम यहाँ पे फाइव सिक्स हंड्रेड पॉइंट के डाउन साइड के लिए प्ले कर सकते हैं, क्योंकि nifty बहुत कमजोर है, मिड कैप बहुत कमजोर है, IT भी बहुत कमजोर है। IT का आप देख सकते हैं कैंडल, आरएसआई में आप देख सकते हैं डाइवर्जेंस बनाया है, डाइवर्जेंस नहीं कहेंगे लेकिन अच्छा एक कैंडल बनाया है, इंगल्फ किया है चार पांच डेली कैंडल्स को, और मुझे लगता है कि thirty eight thousand, thirty six thousand eight sixty तक के लेवल आ सकते हैं IT में भी। तो काफी सारे इंडेक्स, काफी सारे स्टॉक करेक्शन स्टार्ट कर चुके हैं, तो मोस्ट प्रॉब्ली वो करेक्शन कंप्लीट हो सकता है। इवेंट के पहले काफी बड़ी रैली आई है और उस करेक्शन के बाद हम मोस्ट प्रॉब्ली साइडवेज देखेंगे मार्केट को। हो सकता है चार दिन पांच दिन हम स्विंग मारे बड़े बड़े, लेकिन हम कहीं जाए ना, और वो रेंज जो है मुझे लगता है अगले मंडे से आपको बनती हुई दिखेगी, और तब तक के लिए आपको थोड़ा सा एक करेक्शन के लिए प्ले करना चाहिए। बाउंस पे सेल है राइट now, क्योंकि जिस तरीके से आज बास्केट सेलिंग हुई है, इंटेंसिटी ऑफ सेलिंग जो है वो बहुत ही खतरनाक थी। मतलब तो यहाँ पे सबसे बड़ा शौक ये था कि इतने बड़े फॉल का कोई तो रीजन रहा होगा, मुझे तो नहीं मिला कोई रीजन, लेकिन हाँ जब इतनी बड़ी रैली आ गई उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो रही है और यूएस मार्केट वीक है, आप देख, आपने ऑलरेडी देखा कि किस तरीके से वॉलेटिलिटी हाई है, तो एक करेक्शन इंडियन मार्केट में बनता है। ऑलरेडी हमने बड़ी रैली दी है, छोटा मोटा करेक्शन कोई ट्रेंड को नहीं बिगाड़ेगा, लेकिन एक हेल्दी साइन होगा अगली रैली के पहले। तो ये मुझे लगता है ये पॉसिबिलिटी बन रही है। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much guys. हमारे Telegram channel super trader Lakshya को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसमें सेवेंटी थाउजेंड लोग हैं। एक और कोई किसी फर्जी चैनल बना रखा है, कोई युगांडा उगांडा वाले ने, तो प्लीज उसमें कुछ कुछ ऑफर वॉफर डालते हैं, टोटली स्कैम है वो, तो उसको मत ज्वाइन कर लीजिए गलती से। और उसको अगर मिले आपको तो उसको रिपोर्ट प्लीज मेरी तरफ से कर दीजिएगा, क्योंकि उसमें फालतू में कोई कहीं फंस ना जाए। बहुत सारी चीजें चलती हैं टेलीग्राम में, तो प्लीज थोड़ा सा उससे बच के रहिएगा। आई होप वीडियो अच्छा लगा। Thank you.